हेलो फ्रेंट्स, इयर 1999 में राम गोपाल वर्मा की एक मूवी आई थी, कौन? जी हाँ दोस्तों, मूवी का नाम है कौन? यह एक साइकलोजिकल सस्पेंस थ्रिलर फिल्म थी इंट्रेस्टिंग बात यह है कि इस फिल्म को एक ही घर के अंदर शूट किया गया था और इसके शूटिंग महस 15 दिन में कम्पलीट हो गई थी और इस फिल्म में सिर्फ 3 ही काष्ट थे उर्मिला मातोंटकर, मनोज वाजपई, एंड सुचान सिंग इनके अलावा कोई भी चौथा चेहरा आपको इस फिल्म में नजर नहीं आएगा ऐसे में आप ये सोच रहे होंगे कि फिल्म का बजट बहुत ही कम होगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है इस फिल्म का बजट धाई से 3 करोड का था बॉक्स ओफिस कलेक्शन की बात करें तो लगवग 6 करोड का था इसकी IMDb रेटिंग है 6.5 पर मोर वीडियोस प्लीस सब्सक्राब तो में चैनल